बाइ एनी चांस अगर हमें इंटरनेशनल ट्रावेलिंग करना है देन उस केस के अंदर अब हमें यहां पे जो है आटीवी सेर्टेस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि यहां पे विक्सिनेशन सर्टिफिकेट के अंदर एक और फेसलिटी यहां पे एड कर दिया गया है जो कि यह इंटरनेशनल ट्रावेल सर्टिफिकेट तो चलिए दोस्तों इंटरनेशनल ट्रावेलिंग काने के लिए इस विक्सिनेशन सर्टिफिकेट को हम कैसे डाउनओर कर सकते चलिए जल्दी से चलते हमारे पीसे स्किन की तरफ और मैं आपको चूड क्यों में यह कोई नबर को एंटर करना है इन उसके बाद gate OTP के उपर हम क्लिक करेंगे OTP को एंटर करने के बाल हम verify and proceed के उपर क्लिक कर देंगे So as you can see here इस page के उपर हमारा second dose का certificate अभी ready है तो certificate को download करने के लिए हम यहाँ पे certificate के उपर click कर लेंगे And यह रहा मेरा domestic second dose का certificate यानि की हमारा final vaccination certificate In any case अगर आप international traveling कर रहे Then in that case आपको यहाँ पे यह international travel certificate चोहे download करके आपको airport के उपर दिखाना compulsory बन जाएगा चलिए तो हम download करते international travel certificate को and इस link के उपर हम click करते है So as you can see here यहाँ पे हमे date of birth एन हमारा passport number यहाँ पे enter कर देना है Enter करने के बाद हम यहाँ पे declaration के उपर click करेंगे and then submit request के उपर हम click कर लेंगे As you can see here यहाँ पे हमारे पास एक notification आ रहा है जिसका अंदर लिखा है कि हमारे जो final certificate है वो अभी हम download कर सकते है चलिए तो यहाँ से हम back चले जाते है जैसे हम इस page के उपर वापस आएंगे आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे एक जो है option add हो चुका है जो कि है track request चलिए हम track request के उपर click करते है तो finally हमारा international travel certificate यहाँ पे ready है download करने के लिए मगर आपको यहाँ पे एक warning भी दिया है कि अगर आपको अपना certificate को change करना है then only one time आप अपना vaccination certificate को change कर सकते है now फिर सह हम यहाँ पे international travel certificate button के उपर click करके हमारा international travel certificate को download कर लेता है so as you can see और हमारा international travel certificate यानि कि हमारा vaccine certificate यहाँ पे ready है तो यहाँ पे हमारे पास domestic as well as अभी हमारे पास international travel जो है vaccine certificate यहाँ पे ready है यह दोनों certificate के बीच में सिर्फ एक यहाँ पे अंतर है जो कि है passport number अगर आप यहाँ पे गोल करोगे तो international travel certificate के अंदर यहाँ पे passport number दे दिया गया है यह certificate को आप international traveling करने के दोरान उपयोग में ले सकते है तो दोस्तो इस वीडियो के अंदर फिलाल बस इतना ही अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगाओ देन वीडियो के अपर लाइक करके हमारी चैनल को जरूर से subscribe कर लिजेगा So as always I will see you in my next video until you do whatever you wanted to do and bye for now